नमस्कार, मैं हूं शिखरदीप और आप देख रहे हैं gbn24।
संसद का मानसून सत्र आज से शुरू हो रहा है। ये 11 अगस्त तक चलेगा। संसद का ये सत्र भी हंगामेदार होने के आसार है। इस सत्र में मणिपुर हिंसा और दिल्ली अध्यादेश का मुद्दा छाया रह सकता है। सरकार को घेरने के लिए विपक्ष इन मुद्दों को उठाने की तैयारी में है। यह सत्र 26 विपक्षी दलों के गठबंधन यानी india की भी पहली परीक्षा मानी जा रही है। देखना होगा कि कैसे विपक्षी दल एकजुट होकर सरकार को घेरते हैं। विपक्ष ने आज मानसून सत्र से पहले राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे के चेंबर में बैठक बुलाई है। इस बैठक में विपक्ष द्वारा उठाए जाने वाले मुद्दों पर रणनीति बनेगी। दरअसल 2024 लोकसभा चुनाव में एनडीए का मुकाबला करने के लिए विपक्षी दल एक साथ आने की कोशिश में जुटे हैं। इसी क्रम में 17 से 18 जुलाई को बेंगलुरु में कांग्रेस ने विपक्षी दलों की बैठक बुलाई थी। बैठक में 26 विपक्षी दलों के नेता इकट्ठा हुए थे। इस नए गठबंधन को india नाम दिया गया। ऐसे में अब संसद के मानसून सत्र में भी ये गठबंधन केंद्र को मिलकर घेरेगा। मणिपुर में 3 मई से हिंसा जारी। पूर्वोत्तर राज्य में अब तक 160 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। विपक्ष लगातार इस मुद्दे को उठा रहा है। ऐसे में मानसून सत्र में भी इस मुद्दे पर हंगामे के आसार हैं। इसके अलावा सरकार और विपक्ष के बीच दिल्ली अध्यादेश पर भी टकराव की संभावना है। केंद्र सरकार दिल्ली अध्यादेश पर इस सत्र में विधेयक पेश करेगी। वहीं आपको बता दें, 11 अगस्त को खत्म होने वाले सत्र में सरकार 31 बिल पेश करेगी। इसमें सिनेमैटोग्राफ विधेयक, पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन, वन संरक्षण कानूनों में संशोधन और दिल्ली सेवाओं पर विवादास्पद अध्यादेश शामिल है। इसके अलावा जनविश्वास विधेयक, बहुराज्य सहकारी सोसाइटी विधेयक, राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन की स्थापना के लिए एक मसौदा कानून को भी संसद में पेश किया जाएगा।
अभी के लिए बस इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें gbn24।
ये है जेनेसिस मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं gbn24 news।